izzatnagar मंडल का विद्युत परिचालन विभाग आप सभी लोको पायलट और सहायक लोको पायलट का स्वागत करता है। आज हम जानेंगे Knorr Brake युक्त 3 Phase Electric Loco में कैब चेंज करने का तरीका। सबसे पहले लोको को सुरक्षित स्थान पर खड़ा करेंगे, उसके बाद वर्किंग कैब के ए नाइन हैंडल को रन पोजीशन से फुल सर्विस यानी कि एफ एस पर कर देंगे। उसके बाद ए नाइन हैंडल को लॉकिंग पिन द्वारा एफ एस पोजीशन पर लॉक कर देंगे ताकि ए नाइन हैंडल को ऑपरेट ना किया जा सके। उसके बाद वर्किंग कैब में ही लगे मोड स्विच को लीड से ट्रेल पर कर देंगे। इसे ट्रेल पे करते ही हमारा बीपी टारगेट जीरो हो जाएगा, लेकिन बीपी गेज में प्रेशर पूर्व के जितना ही दिखाएगा। उसके बाद एस ए नाइन हैंडल को रिलीज पोजीशन पर कर देंगे, लेकिन हमारे बीसी गेज में प्रेशर पूरा ही रहेगा। ऐसा मोड स्विच को ट्रेल पर कर देने से होता है। उसके बाद बी एल डी जे के द्वारा डी जी ओपन कर देंगे और एल एस डी जे की बत्ती जलना सुनिश्चित करेंगे। फिर जेड पी टी के द्वारा पेंटो लोअर कर देंगे, you metre के कांटे का नीचे आ जाना सुनिश्चित करेंगे। उसके बाद बी एल की को डी से ऑफ पोजीशन पर करके निकाल लेंगे, जिससे यू वी ए मीटर भी जीरो हो जाएगा और सारे पायलट लैंप बुझ जाएंगे। उसके बाद डिस्प्ले पर self hold mode active after ten minute M C E will switch off का मैसेज आएगा, यानी कि दस मिनट के बाद एम सी ई स्विच ऑफ हो जाएगा अगर हम कैब चेंज नहीं करेंगे तो। अब हम बी एल की को लेके दूसरी कैब में जाएंगे। दूसरी कैब में पहुंचकर सबसे पहले ए नाइन हैंडल को अनलॉक करके एफ एस पोजीशन से रन पोजीशन पर कर देंगे। उसके बाद एस ए नाइन हैंडल को रिलीज से अप्लाई पे कर देंगे और मोड स्विच को ट्रेल से लीड पोजीशन पे कर देंगे। मोड स्विच को लीड पे करते ही बीपी टारगेट पाँच के जी शो होने लगेगा। उसके बाद बी एल की को ऑफ पोजीशन पे लगा के डी पोजीशन पे कर देंगे और अब हम लोको को नियमानुसार एनर्जाइज कर सकते हैं।